राजस्थान से बड़ी खबर ये आ रही है कि सचिन पायलट ने एक मास्टरस्ट्रोक चला है। अब क्या है ये मास्टरस्ट्रोक, चलिए आपको बताते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबाना ना भूलें वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए। नगर निगम चुनाव में जो कांग्रेस ने जयपुर में मेयर प्रत्याशियों के लिए सभी के जहन में कयासों को दरकिनार करते हुए दोनों ही निगमों में Gurjar Card खेल दिया है। कांग्रेस के इस कदम को गुर्जर आरक्षण को लेकर पटरी पर बैठे गुर्जर और सचिन पायलट की नाराजगी के चलते गुर्जर समाज को साधने की कवायद शुरू हो चुकी है। सचिन पायलट नाराज चल रहे थे, इसलिए कांग्रेस ने सोचा अपने गुर्जर प्रत्याशी खड़े कर देंगे तो हो सकता है सचिन पायलट के समर्थक उनके फैंस हमसे नाराजगी दूर कर लें, पर हमें सूत्रों से पता चला है कि ये कार्ड है जो सचिन पायलट ने ही खेला है कि गुर्जर आरक्षण पर जो लोग बैठे हैं उनसे नाराजगी दूर की जाए। जयपुर हेरिटेज में जहां कांग्रेस का बोर्ड बनना तय है, वहां मुनेश और ग्रेटर में दिव्या सिंह कांग्रेस की मेयर पद की प्रत्याशी होगी। कांग्रेस ने हेरिटेज में नाराज मुस्लिम को मनाने के लिए डिप्टी मेयर मुस्लिम बनाने का भी ऐलान कर दिया है। दरअसल जयपुर में दोनों नगर निगम के लिए मेयर पद के चयन कांग्रेस ने तीन दिनों के लंबे मंथन के बाद आखिरकार आज अपने पत्ते खोल ही दिए। कांग्रेस की तरफ से हेरिटेज और ग्रेटर दोनों जगहों में Gurjar Card खेला गया, यानी कि दोनों जगहों पर मेयर पद के लिए ओबीसी महिला के लिए आरक्षित सीट होने की वजह से गुर्जर समाज के कैंडिडेट बनाए गए। हेरिटेज में यहां कांग्रेस का बोर्ड बनना फाइनल माना जा रहा है। यहां सिविल लाइंस विधानसभा से पार्षद और परिवहन मंत्री प्रताप सिंह खाचरियावास के बेहद करीबी माने जाने वाले सुशील गुर्जर की पत्नी मुनीष गुर्जर को मेयर पद का कैंडिडेट बनाया गया है। तो वही अंतिम समय में ग्रेटर चुनाव में बहुमत से बहुत दूर होने के बावजूद कांग्रेस ने अपना प्रत्याशी उतार दिया है। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता संजय गुर्जर की बेटी दिव्या सिंह को महापौर पद का उम्मीदवार बनाया गया है। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा तो शेयर और अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। धन्यवाद।